Hey guys, welcome back to Mishra Ji Talks. और आज हम बात करने वाले हैं competitive programming के बारे में। अब अगर आपने थोड़ी भी कोडिंग की है, कुछ भी एक दो प्रोग्राम बनाए हैं, तो आपने ये चीज़ ज़रूर ऑब्जर्व की होगी कि जब आप अपनी कोडिंग, अपनी programming बना लेते हैं, उसके बाद भी आप उसके वर्ड से बाहर नहीं आ पाते हैं। जैसे अगर आप कोई भी एक प्रोग्राम बना लेते हैं, उसके बाद जब आप अपने सिस्टम को बंद करते हैं, उसके बाद भी आपके दिमाग में वो बातें चलती रहती हैं, वो कॉन्सेप्ट चलता रहता है कि कैसे हुआ, क्या क्या किया गया उस प्रोग्राम में। अगर आपका प्रोग्राम मान लीजिए सक्सेसफुली कंपाइल नहीं हो पाया तो आपके दिमाग में बात चलता रहता है, या कंपाइल हो भी गया तब भी दिमाग में ये बात चलता रहता है कि उसके पीछे क्या लॉजिक लगा, कैसे वो प्रोग्राम हुआ। और इसी से रिलेटेड है कुछ competitive programming. अब जैसे एग्जांपल के तौर पर बताता हूँ कि जैसे अगर आप एक सिंपल प्रोग्राम बनाते हैं, मान लीजिए प्राइम नंबर निकालने का, या मान लीजिए इवन नंबर निकालने का, इवन नंबर फॉर ईजी बताते हैं, इवन नंबर निकालने का, तो आप एक तो तरीका है आपके जो भी टीचर हैं या ट्यूटर हैं वो बता दें कि आपको उसको 2 से मॉड्यूलो करना है, अगर रिमाइंडर 0 आ रहा है तो वो इवन नंबर है, नहीं तो ऑड नंबर है। अगर आप अपने दिमाग में जाएँ, अपने बैक इन your mind, तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि आप कैसे उस प्रोग्राम को प्रोसेस करें, आपका दिमाग कैसे उस प्रोग्राम को प्रोसेस करे, उस चीज़ को प्रोसेस करे। आप जैसे आपके सामने कोई इवन नंबर आता है तो आप क्या करते हैं आखिरकार, आपका दिमाग आखिरकार उसमें क्या करता है, तो आप पाएंगे कि उसको हम 2 से डिवाइड कर देते हैं। अगर वो 2 से डिवाइड हो जाता है तो वो इवन नंबर हो जाता है। अब 2 से डिवाइड हो जाता है और आप डेप्थ में जाएंगे तो आपको पता चलेगा 2 से डिवाइड कैसे हो जाता है। जब 2 से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर 0 आता है तब वो 2 से डिविजिबल होता है आपके लिए, आपके दिमाग में, आपके ब्रेन में। तो और जब इस चीज़ को आप अपने सिस्टम पे उतार देते हैं तो वो प्रोग्राम बन जाता है। यही होता है हर प्रोग्राम में, जब भी आप अपने दिमाग के प्रोसेसिंग, जो आपका दिमाग प्रोसेस कर रहा है उसको जब आप उतार देते हैं सिस्टम पे, तो वो प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो जाता है, सक्सेसफुली कंपाइल हो जाता है। अब competitive programming क्या होता है? Competitive programming में आपको एक क्वेश्चन दिया जाता है जिसका सॉल्यूशन आपको इंटरनेट पे नहीं मिलेगा, क्योंकि वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन होता है और डिज़ाइन ही किया जाता है उस कॉन्टेस्ट के लिए जो भी हेल्ड हो रहा हो competitive programming से रिलेटेड, और वहाँ पे उस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना पड़ता है। तो वहाँ आपका दिमाग, आपके दिमाग का जो लॉजिक है, आर्ट ऑफ थिंकिंग है, आपको वहाँ उतारना होता है और अपने आपका दिमाग उस चीज़ को कैसे प्रोसेस करता है वो उस सिस्टम पे उतारना होता है। और जब आप सबसे पहले ये काम कर लेते हैं और सक्सेसफुली कर लेते हैं, माने आपका कोड कंपाइल हो जाता है, रन हो जाता है सही से, तो आप उस प्रोग्राम competitive programming के उस कॉन्टेस्ट में आप जीत जाते हैं, या मान लीजिए उस सेक्शन में, उस पर्टिकुलर प्रोग्राम में आपका मैक्सिमम मार्क्स आ जाता है। तो ये था आज का वीडियो जहां हमने डिस्कस किया कि competitive programming होता क्या है। अब आने वाली वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे कि competitive programming के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, इसे हम कैसे कर सकते हैं, किस लैंग्वेज में कर सकते हैं। जैसे सबसे ज़्यादा तीन फेमस लैंग्वेज competitive programming के लिए हैं, java, सी और C++। अब इसमें भी आपको किस लैंग्वेज को ज़्यादा प्रीफर करना चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे। मैं खुद किस लैंग्वेज से competitive programming करता हूँ, अभी तक किया हूँ, उसके बारे में बात करेंगे। तो और इसका बेनिफिट्स क्या होते हैं, इसका आपको प्लेसमेंट में कहीं यूज़ पड़ेगा कि नहीं, और भी रिलेटेड बातें करेंगे competitive programming के लिए के बारे में। तब तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।